दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें।
दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए 17 मई 2023 बुधवार की 10 बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, 10 विभागों में बम्पर भर्तियों की अपडेट आ चुकी है। इन भर्तियों के फॉर्म भरना बिल्कुल मत भूलिएगा, सुनहरा अवसर निकला है। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो। लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आ चुकी है। मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दसवीं पास, बारहवीं पास, डिग्री और डिप्लोमा धारक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि किन किन 10 विभागों के अंतर्गत ये भर्तियां निकली है, किस पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे आप इन भर्तियों की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं 17 मई 2023 की 10 बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, जो यहाँ पर इसमें फर्स्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। ये भर्ती होगी नेशनल डिफेंस एकेडमी और नेवल एकेडमी एनडीए सेकंड और एनए सेकंड एग्जाम 2023 के माध्यम से। 400 से अधिक वैकेंसीज है जो कि Indian army, Indian navy, Indian air force के अंतर्गत होने जा रही है। डिफेंस सेक्टर की बड़ी भर्ती की अपडेट आ चुकी है। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया आज ही से शुरू होने जा रही है। स्टार्टिंग डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 17 मई 2023 है। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 6 जून 2023 है। एनडीए सेकंड एग्जाम डेट 3 सितंबर 2023 है। सैलरी आप नोटिस से ही चेकआउट कर सकते हो। बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट्स का जन्म 2 जनवरी 2004 से 1 जनवरी 2007 के बीच में होना चाहिए। ये दोनों दिन भी इसमें जोड़े जाएंगे। आप यहाँ से एज कैलकुलेट कर सकते हो। एप्लीकेशन फीस की अगर बात की जाए तो जनरल या ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये फीस है। एस सी एस टी फीमेल को फीस जमा नहीं करनी होगी, जो कि आप debit card, credit card, net banking या चालान से भी पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट, एसएसबी टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट है U P S C dot G O V dot in और U P S C online dot N I C dot in, जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों, जो यहाँ पर इसमें सेकंड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में। ये भर्ती भी संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी में ही निकली है। Combined defence service CDS second examination 2023 के माध्यम से भर्ती होने जा रही है। 300 से अधिक वैकेंसीज निकली है, जो कि Indian military academy, Indian naval academy, air force academy, officer training academy के अंतर्गत होने जा रही है। बात अगर इंपॉर्टेंट डेट की की जाए तो आवेदन प्रक्रिया इस भर्ती के लिए स्टार्ट होने जा रही है आज ही से। जी हाँ दोस्तों, स्टार्टिंग डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 17 मई 2023 है। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 6 जून 2023 है। सीडीएस सेकंड एग्जाम की डेट 3 सितंबर 2023 है। सैलरी आप नोटिस से ही चेकआउट कर सकते हो। बात अगर क्वालिफिकेशन की की जाए तो IMA, OTA, air force academy के लिए ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। इंडियन नेवल अकेडमी के लिए इंजीनियरिंग डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। बात अगर एज लिमिट की की जाए तो आईएमए और एनआईए के लिए कैंडिडेट्स का जन्म 2 जुलाई 1999 से 1 जुलाई 2004 के बीच में होना चाहिए। ओटीए के लिए कैंडिडेट्स का जन्म 2 जुलाई उन्नीस सौ अठानवे से 1 जुलाई 2004 के बीच में होना चाहिए। एयरफोर्स अकेडमी के लिए 20 से 24 वर्ष आयु सीमा है। फीस जनरल ओबीसी के लिए दो सौ रुपये है। एस सी एस टी फीमेल को फीस जमा नहीं करनी होगी, जो कि आप debit card, credit card, net banking और चालान से भी पेमेंट कर सकते हो। रिटन टेस्ट, एसएसबी टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर इसमें आपका सिलेक्शन किया जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। U P S C dot G O V dot in और U P S C online dot N I C dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है, जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर थर्ड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स में। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के अंतर्गत ये भर्ती है। Head constable ministerial, assistant sub inspector steno की पोस्ट है, दो सौ इक्यावन वैकेंसीज है। Head Constable Ministerial के लिए 224 वैकेंसीज है। Assistant Sub Inspector Steno के लिए 27 वैकेंसीज निकली हुई है। बात अगर डेट की की जाए तो इसके लिए आवेदन प्रक्रिया 16 मई से शुरू हो चुकी है। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 6 जून 2023 है। Computer based test, admit card download करने की डेट यहाँ पर 15 जुलाई 2023 है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की डेट 22 से 28 जुलाई 2023 है। सैलरी Head Constable Ministerial के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ है। Assistant Sub Inspector Steno के लिए उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ है। बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम 40 वर्ष आयु सीमा है। एप्लीकेशन फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा computer based test, skill test, physical standard test, document verification, detail medical examination या यू मेडिकल एग्जामिनेशन के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। Recruit dot C R P F dot G O V dot in portal से ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। ISRO NRSC की भर्ती है। Graduate Apprentice, Technician Apprentice के लिए वैकेंसी आप नोटिस से ही चेकआउट कर सकते हो। आवेदन इस भर्ती के लिए 13 मई से स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट 2 जून 2023 है। सैलरी Graduate Apprentice के लिए 9000 है, Technician Apprentice के लिए 8000 है। डिग्री या डिप्लोमा इंजीनियरिंग से आप अप्लाई कर सकते हो। अप्रेंटिस रूल के अकॉर्डिंग आयु सीमा तय की जाएगी। फीस जमा नहीं करनी होगी, ना ही एग्जाम देना होगा, मेरिट से चयन होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। ISRO dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो।
उसके बाद दोस्तों जो फाइव नंबर की जॉब निकली है वो निकली Uttar Pradesh police recruitment and promotion board में। पुलिस विभाग यूपी पुलिस के अंतर्गत ये भर्ती है। Constable Sports Quota की भर्ती है। 345 वैकेंसीज है, जिसके लिए जून 2023 से आवेदन शुरू होंगे। लास्ट डेट जुलाई 2023 में है। सैलरी बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ है। बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से बाईस वर्ष आयु सीमा है। Fees general OBC SC ST female सभी कैटेगरी के लिए चार सौ रुपये है, जो कि आप e challan, debit card, credit card, net banking से पेमेंट कर सकते हो। स्पोर्ट ट्रायल और फिजिकल टेस्ट के आधार पर सिलेक्शन होगा, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। यूपी उत्तर प्रदेश जॉब लोकेशन है। U P P B P B dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है, जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर इसमें सिक्स नंबर पर जॉब निकली है वो निकली state institute of health and family welfare department Rajasthan में। जी हाँ दोस्तों, राज्य स्वास्थ्य और परिवार कल्याण संस्थान के अंतर्गत ये भर्ती है। Female Health Worker ANM की पोस्ट यहाँ पर निकली है। तीन हज़ार सात सौ छत्तीस बम्पर वैकेंसीज निकली है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया 19 मई 2023 से शुरू होने जा रही है। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 18 जून 2023 है। सैलरी सैंतीस हज़ार छः सौ है प्रति माह के लिए। ट्वेल्थ एएनएम से आप अप्लाई कर सकते हो। 18 से 40 वर्ष आयु सीमा है। फीस भी आप कैटेगरी वाइज नोटिस से ही चेकआउट कर सकते हो। टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। राजस्थान जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से ऑनलाइन कर सकते हो। S I H F W Rajasthan dot com ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो सेवन नंबर की जॉब है वो निकले छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन में। लोक सेवा आयोग सी जी पी एस सी के अंतर्गत ये भर्ती है। Hostel Superintendent की पोस्ट है, 500 वैकेंसीज निकली है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट होने जा रही है 20 मई 2023 से। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 8 जून 2023 है। एरर करेक्शन की डेट 9 से 10 जून 2023 है। लेवल 6 के अंतर्गत सैलरी है प्रति माह के लिए। बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 40 वर्ष आयु सीमा है। फीस यहाँ पर एरर करेक्शन फीस है पाँच सौ रुपये, जो कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। टेस्ट और इंटरव्यू से चयन होगा, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। छत्तीसगढ़ जॉब लोकेशन है, ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। P S C dot C G dot G O V dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है, जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो 8 नंबर की जॉब निकली है वो निकली है power grid corporation of India limited में। बिजली विभाग के अंतर्गत Junior Officer Trainee HR की पोस्ट है, 48 वैकेंसी जहां पर इसमें निकली है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया 15 मई से शुरू हो चुकी है। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 30 मई 2023 है। फीस पेमेंट की लास्ट डेट भी 30 मई है। सत्ताईस हज़ार पाँच सौ सैलरी है प्रति माह के लिए। Bachelor degree in B B A, B B M, B B S से आप अप्लाई कर सकते हो।
मैक्सिमम 27 वर्ष आयु सीमा है। Application fee general OBC WS category के लिए 300 है। S C S T ex serviceman को फीस जमा नहीं करनी होगी। Debit card, credit card, net banking से आप ऑनलाइन फीस पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन होगा एप्लीकेशन स्क्रूटनी, रिटन टेस्ट या computer based test, document verification, computer skill test, pre employment medical examination के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो। पावर ग्रिड डॉट इन इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो नाइन्थ नंबर की जॉब है वो निकली है असम पब्लिक सर्विस कमीशन में। लोक सेवा आयोग एपीएससी के अंतर्गत भर्ती निकली है। Urban Technical Officer की पोस्ट निकली है, 103 वैकेंसीज है। आवेदन इसके लिए आज ही से शुरू होने जा रहे हैं। स्टार्टिंग डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 17 मई 2023 है। लास्ट डेट ऑनलाइन अप्लाई करने की 16 जून 2023 है। फीस पेमेंट की लास्ट डेट भी 18 जून 2023 है। सैलरी तीस हज़ार से एक लाख दस हज़ार रुपये प्रति माह के लिए। ग्रेजुएट इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी से आप अप्लाई कर सकते हो। 21 से 38 वर्ष आयु सीमा है। फीस जनरल कैंडिडेट्स के लिए दो सौ सत्तानवे पॉइंट बीस है। S C S T O B C M O B C के लिए एक सौ सत्तानवे पॉइंट बीस है। B P L P W D के लिए सैंतालीस पॉइंट बीस है, जो कि आप ऑनलाइन मोड से पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। असम जॉब लोकेशन है। A P S C dot N I C dot in और A P S C recruitment dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर टेंथ और लास्ट नंबर की जॉब निकली है वो निकली है कोलकाता म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में। नगर निगम के अंतर्गत ये भर्ती है। Medical Officer की पोस्ट है, 89 वैकेंसीज निकली है। वॉक इन इंटरव्यू की डेट 22 मई 2023 है। सैलरी चौबीस हज़ार रुपये है प्रति माह के लिए। एम बी बी एस से आप अप्लाई कर सकते हो। मैक्सिमम पैंसठ वर्ष आयु सीमा है। फीस जमा नहीं करनी होगी, ना ही एग्जाम देना होगा। इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। कोलकाता जॉब लोकेशन है। K M C G O V dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप आवेदन पत्र डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की यानी कि 17 मई 2023 बुधवार की Top 10 भर्तियों की पूरी जानकारी। अगर आपको अभी इन भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट I N D Sarkari Naukri dot in का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके आप यहीं से किसी भी भर्ती की नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो और अप्लाई भी यहीं से कर सकते हो। लिंक यहीं पर आपको सभी भर्तियों के प्रोवाइड करा दिए गए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली Government Jobs की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।